सभी सुनने वालों को मेरा नमस्कार। मैं डॉक्टर रश्मि सिंह और आज आपके लिए एक ऐसा टॉपिक जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, बहुत ही रोचक भी है और वो लोग जो Education से डायरेक्टली या इनडायरेक्टली भी ताल्लुक़ रखते हैं उनके लिए भी ज़रूरी है जानना, समझना कि बुद्धि क्या है। और ये इतना कॉम्प्रिहेंसिव टॉपिक है, इसीलिए इसको मैंने कई सब टॉपिक्स में ब्रेक किया है और आज फर्स्ट लेक्चर में सिर्फ हिस्ट्री ऑफ Intelligence पर बात होगी, फिर definition and concepts, theories, assessment, इस तरह से आगे बढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं हिस्ट्री ऑफ Intelligence से। उसके पहले एक बात ये जानने की कि हम सभी अगर नहीं भी पढ़ते हैं Intelligence को हम किताब में Education के स्टूडेंट होने के नाते, तब भी हम एक नॉर्मल हमको एक जानकारी रहती है, एक कॉम्प्रिहेंशन हमारा Intelligence को लेकर रहता है कि Intelligence क्या है। एक रीजनिंग कैपेसिटी है, प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल है, या एडेप्टेशन है हमारा वातावरण के प्रति, एनवायरनमेंट से हम अगर अडेप्ट कर पाते हैं तो हम इंटेलिजेंट हैं, अगर हम टैक्टफुल हैं तो हम इंटेलिजेंट हैं, अगर हमारे अंदर प्रॉब्लम सॉल्विंग कैपेसिटी है तो हम इंटेलिजेंट हैं। बहुत बहुत मल्टी डायमेंशनल कंसेप्ट है ये। तो हम आज ये जानना शुरू करेंगे कि जानना चाहेंगे, जानने की, की कोशिश होगी हमारी कि इसका इतिहास क्या है, साइकोलॉजी में ये उद्भव कैसे हुआ इसका, किसने किसने इस पर बात की है और क्या बात की है और कितने साल पहले कब से इस पर बात की जा रही है। तो ये बहुत आपको इस पर रोचक जानकारी मिलने की मिलेगी। तो शुरू करते हैं। ओके, हिस्ट्री ऑफ Intelligence, ये मेरी जानकारी और आप जानते ही हैं, doctor Rashmi Singh, assistant professor, department of Education. Okay, then history of Intelligence की अगर बात करें, हम एक चार हिस्सों में इसको बांट सकते हैं। सबसे पहले एंशिएंट ग्रीक्स, मतलब कि ग्रीक वासी, जो पुरातन काल के ग्रीक वासी थे, उन्होंने क्या बात की Intelligence पे। फिर चार्ल्स डार्विन, देखिए बायोलॉजी के लोग जो हैं वो जानते हैं चार्ल्स डार्विन को, तो ये इतने, ये लोग you can say कि प्रभावशाली रहे, इतने मल्टी डायमेंशनल रहे कि इन्होंने किन किन विषयों को टच करके और किन किन सब्जेक्ट्स में, डिसिप्लिन में अपना योगदान दिया है। तो चार्ल्स डार्विन, फिर George Romanes and Francis Galton. आप देखिएगा चार्ल्स डार्विन, जॉर्ज रोमानस और फ्रांसिस गैल्टन, इसमें से गाल्टन कहते हैं हिंदी में, कोई भी साइकोलॉजिस्ट नहीं है। चार्ल्स डार्विन बायोलॉजिस्ट हैं, जॉर्ज रोमानस भी उन्हीं के कलीग हैं, फ्रांसिस गाल्टन भी साइकोलॉजिस्ट नहीं है, लेकिन इन्होंने साइकोलॉजी में Intelligence को एक महत्वपूर्ण दिशा देने का काम किया। बहुत इन्होंने इस पर ऐसा काम किया जिसने फ्यूचर रिसर्चेस को बढ़ावा दिया और लोग जो साइकोलॉजिस्ट हुए उन्होंने इस दिशा में सोचा और इस पर काम किया और तब हमको बुद्धि का वो स्वरूप देखने को मिलता है जिस पर हम आज पढ़ते और बात करते हैं। तो सबसे पहले शुरू करते हैं एंशिएंट ग्रीक में क्या बात हो रही थी। ऑलमोस्ट 2300 ईयर्स एगो, और भी ज़्यादा हो सकता है ना, जिस जहाँ से लिटरेचर से लिया गया, और पुरानी बात हो सकती है कि फेमस ग्रीक <coughs> फिलोसोफर एरिस्टोटल, देखिए अरस्तु को हम लोग कौन सा ऐसा विषय है जिस पर हम पढ़ते हैं और हमें अरस्तु के विचार उस पर नहीं मिलते हैं, मतलब कैसे ये लोग इतना सोचे और इतना इन्होंने बात की जिस पर आज तक ढाई हज़ार साल बाद तक ढाई हम लोग इस पर बातचीत कर रहे हैं ना तो बहुत बहुत ही ये लोग प्रभुत्वशाली और बहुत ही इंटेलिजेंट रहे तब इन्होंने ऐसी बातें की। तो Aristotle made our first reference to something close to the idea of intelligence but he called it reason यानी कि अगर हम पुरातन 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 और बहुत पुराना लिटरेचर सर्च करते हैं तो हमको मिलता है कि अरस्तु वो शख्स थे जो बुद्धि के विषय में बात कर रहे थे, लेकिन वो उसको बुद्धि टर्म नहीं दे रहे थे, बल्कि वो उसको क्या टर्म दे रहे थे? रीजन या तर्क की संज्ञा दी थी। तो often regarded as the father of psychology देखिए अरस्तु को फादर ऑफ़ साइकोलॉजी भी माना जाता है कहीं कहीं क्यों? क्योंकि जो उन्होंने बुक लिखी थी डी एनिमा जिसका कि इंग्लिश रूपांतरण ऑन the soul है, वो फ़र्स्ट बुक ऑन साइकोलॉजी मानी जाती है। क्यों? क्योंकि साइकोलॉजी को जब हम लोग शुरुआत में पढ़ते हैं सॉरी तो क्या पढ़ते हैं? ये साइंस ऑफ़ सोल है। फिर ये मन का विज्ञान होता है, बुद्धि का विज्ञान होता है और इस तरह से करते हुए ये बाद में एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी का रूप लेता है। तो एरिस्टोटल जो है, अरस्तु जो है, वो डी एनिमा लिख रहे हैं ऑन the soul और फादर ऑफ़ साइकोलॉजी कहे जा रहे हैं और वो Intelligence के किसी स्वरूप के बारे में बात कर रहे हैं जिसको कि वो तर्क की संज्ञा देते हैं। फिर <coughs> सॉरी क्या कहा इन्होंने? ही सजेस्ट वो सजेस्ट करते हैं that intellect consist of two parts जो बुद्धि है वो दो उसके पार्ट्स हो सकते हैं, एक पैसिव इंटेलेक्ट और एक एक्टिव इंटेलेक्ट और क्या कह रहे हैं वो? वो कह रहे हैं कि इंटेलेक्ट is separable मतलब आप उसे अलग कर सकते हैं अनमिक्स्ड यानी कि ये मिला हुआ नहीं है। It is nature activity and it is eternal ये शाश्वत है and without it nothing thinks मतलब उनको ये जानकारी थी, उनको ये संज्ञान था कि Intelligence या जिसको वो रीजन नाम दे रहे हैं, वो कुछ ऐसा है जो हमारे सोचने में मदद कर रहा है या जिसके बिना हम सोच नहीं सकते हैं। तो इस तरीके की बातें वो ढाई हज़ार साल पहले कर रहे हैं अरस्तु और यहाँ से हमको पहली बार ये जानकारी मिलती है कि Intelligence जैसा, रीजन जैसा कोई कंस्ट्रक्ट हो सकता है, कोई कैपेसिटी हो सकती है। और ये हमको मिलता कहाँ है? ब्रिटानिका ऑनलाइन फिजियोलॉजिकल साइकोलॉजी में मिलती है ये बात कि अरस्तु ये सारी बातें कर रहे हैं। फिर जब एंशियंट ग्रीक से हमको ये सब मिलता है, फिर उसके बाद कौन बात करता है Intelligence पे? उसके बाद बात कर रहे हैं चार्ल्स डार्विन। देखिए चार्ल्स डार्विन जो लोग बायोलॉजी पढ़ते हैं उनको पता है कि वो उन्होंने क्या लिखी है? Natural selection, theory of natural selection की किताब लिखी है, बहुत फ़ेमस बुक है इनकी। और चार्ल्स डार्विन ही <coughs> आप कह सकते हैं कि जो नेचर नर्चर डिबेट है वो यहीं से आता है चार्ल्स डार्विन से, कि हेरिडिटी जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंट है या एनवायरनमेंट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और वो जो थियरी ऑफ़ नेचुरल सिलेक्शन लिखते हैं तो क्या लिखते हैं उसमें कि नेचर जो है वो सर्वाइवल ऑफ़ द फिटेस्ट, यानी कि जो सबसे फिट है उसको सेलेक्ट कर लेती है, बाकी को छोड़ देती है। और फिर वो लक्षण वंशानुगत भी होते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट बात ये। तो ये कहाँ से Intelligence की बात कर रहे हैं? देखिए ये कह रहे हैं कि व्हाट एरिस्टोटल कॉल्ड रीजन, जिसको एरिस्टोटल रीजन कह रहे हैं, डार्विन साहब उसी को क्या कह रहे हैं? मेंटल पावर्स। ये मानसिक शक्ति की उसको संज्ञा दे रहे हैं। और वो क्या कहते हैं? Darwin believed <coughs> Sorry that intelligent behaviors developed from the primitive instincts of our non-human ancestors and that the difference between human intelligence and animal intelligence is a matter of degree and not of kind. देखिए, आज हम लोग जानते हैं कि यस ह्यूमन Intelligence और बल्कि एनिमल Intelligence में काइंड का भी अंतर है, लेकिन इतने साल पहले ये ये बात कर रहे हैं, उस वक्त नहीं इस पर इतनी जानकारी थी, लेकिन फिर भी वो Intelligence की बात कर रहे हैं। और वो ये बात कर रहे हैं कि जो हमें बुद्धि मिली है वो हमारे नॉन ह्यूमन एंसेस्टर से मिली है और मनुष्य की बुद्धि और जानवर की बुद्धि, एनिमल की बुद्धि में सिर्फ मात्रा का फर्क है। मतलब हम हायर डिग्री पे हो सकते हैं, वो लोअर डिग्री पे हो सकते हैं, लेकिन प्रकार का अंतर नहीं है। ये बात भले आज के परिप्रेक्ष्य में सही नहीं हो, लेकिन जिस समय ये बात की जा रही थी उस वक्त Intelligence की ही कोई बात नहीं कर रहा था। तो ये पहले वो शख्स हमको मिलते हैं जो इस तरीके की बातें कर रहे हैं जिससे Intelligence का उद्भव हो रहा है। Then इन्होंने जो किताब लिखी है थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन के अलावा एक और बुक लिखी है द डिसेंट ऑफ मैन। इसमें ये कहते हैं कि न्यूमरस एग्जाम्पल्स इन्होंने दिए हैं जो कि इसको सपोर्ट करता है कि humans and non human animals, यानी कि मनुष्य और जो मनुष्य के अलावा जितने भी जानवर हैं, मैमल्स हैं, वो कॉग्निटिव एट्रीब्यूट्स सेम शेयर करते हैं। मतलब उनके पास जो संज्ञानात्मक गुण है वो एक जैसे हैं, जैसे वो क्या हो सकता है, आश्चर्य, उत्सुकता है, आपकी स्मृति या एबिलिटी टू पे अटेंशन, ध्यान देने की क्षमता, imitate the behaviour of others, दूसरे के व्यवहार का अनुकरण करना, एंड टू रीजन। देखिए रीजन को भी इन्होंने शामिल कर लिया इसमें। और ये कह रहे हैं डार्विन साहब कि ह्यूमंस और नॉन ह्यूमन एनिमल्स एक तरीके के कॉग्निटिव एट्रीब्यूट्स शेयर करते हैं और इसको ये लिख रहे हैं अपनी किताब में द डिसेंट ऑफ मैन, और ये भी इनकी बहुत इंपॉर्टेंट बुक है। तो चार्ल्स डार्विन जो कि साइकोलॉजिस्ट नहीं है, जो कि बायोलॉजिस्ट हैं, वो इस तरीके की बातें करके साइकोलॉजी को वो Intelligence के रूप में एक बहुत बड़ा कंस्ट्रक्ट दे रहे हैं। Then George Romanes, who is <coughs> ये जो वर्ड आता है Intelligence, वो जॉर्ज रोमानस का ही दिया हुआ है। The word intelligence is finally introduced by the physiologist George Romanes. It remains heavily influenced by its evolutionary origins. Intelligence now means adaptability. मतलब जिसको एरिस्टोटल रीजन कह रहे हैं, जिसको चार्ल्स डार्विन मेंटल पावर्स कह रहे हैं, उसी को जॉर्ज रोमानस अब नाम दे रहे हैं Intelligence का। और ये हैं कौन? ये जूनियर कलीग चार्ल्स डार्विन के ही थे। इसका मतलब ये भी बायोलॉजिस्ट थे। और ये बात करें Intelligence की, और अब Intelligence को क्या कहा जा रहा है कि एडेप्टेबिलिटी। क्यों? क्योंकि वो नेचुरल सिलेक्शन में क्या बात कर रहे हैं कि हमको अडेप्ट करना है, वातावरण के प्रति अनुकूलन करना है, जो वातावरण से अनुकूलन नहीं कर पाएगा वो सर्वाइव नहीं करेगा। तो Intelligence का मतलब अब अनुकूलता से हो गया है। और he was strongly influenced by Darwin and wrote the first book on comparative psychology, Animal Intelligence, जो अठारह सौ तिरासी में किताब लिखी जा रही है और उसमें बात की जा रही है बुद्धि की, और ये बुद्धि को बुद्धि संज्ञान दे रहे हैं, बुद्धि का टर्म दे रहे हैं। He believed that many animals possessed a higher level of intelligence that most people realized and that many of the thought processes were similar to human thought processes. चूँकि डार्विन से इन्फ्लुएंस्ड हैं, डार्विन के कलीग रहे हैं, इसलिए वही बातें कर रहे हैं जो <coughs> डार्विन ने कही। लेकिन डार्विन इसको मेंटल पावर्स कह रहे थे, ये इसको Intelligence कह रहे हैं कि ह्यूम जो नॉन ह्यूमन है उनके पास भी हायर लेवल का Intelligence है और वो सेम थॉट प्रोसेसेस शेयर करते हैं। देन फ्रांसिस गाल्टन का नाम आ रहा है। देखिए हम लोग अभी बात कर रहे थे हिस्ट्री ऑफ क्रिएटिविटी की, हम लोग असेसमेंट ऑफ क्रिएटिविटी की बात कर रहे थे, वहाँ पर भी हमने गाल्टन का नाम पढ़ा था, वहाँ पे भी हमने इनकी बुक हेरिडिटरी जीनियस का नाम पढ़ा था, नाम सुना था। क्यों? क्योंकि ये लोग जिस समय बात कर रहे हैं उस वक्त आईक्यू, उस वक्त सीक्यू, उस वक्त Intelligence और क्रिएटिविटी सब कुछ एक जैसे कंस्ट्रक्ट माने जा रहे हैं, या ये माना जा रहा है कि सिमिलर है। अगर इंटेलिजेंट है व्यक्ति तो क्रिएटिव भी होगा, इसीलिए इनको हम असेसमेंट ऑफ क्रिएटिविटी के इतिहास में भी पढ़ रहे हैं, इनको हम Intelligence के इतिहास में भी पढ़ रहे हैं। तो ये क्या मान के चल रहे हैं, he believed that many aspects of human nature including intelligence could be measured scientifically. देखिए ये अब उसके आकलन की बात करने लगे, जबकि ये भी आपको पता हो, होगा, कुछ लोगों को नहीं भी पता हो सकता, ये चार्ल्स डार्विन के ही कजिन हैं फ्रांसिस गाल्टन। और in a time before IQ test, जब आईक्यू टेस्ट वगैरह कुछ नहीं आया था, तब Galton attempted to measure intelligence through reaction time test. तब गाल्टन साहब ने ये कोशिश की कि बुद्धि का को कैसे नापा जाए, तो उन्होंने रिएक्शन टाइम टेस्ट बनाया। जैसे कि हम किसी चीज़ को कितना टाइम ले रहे हैं रिएक्शन देने में, अगर हम जल्दी रिएक्ट कर दे रहे हैं, जल्दी उसका रिएक्शन दे रहे हैं, इसका मतलब that means we are intelligent, और टाइम ज़्यादा लग रहा है तो Intelligence की हमारी कैपेसिटी कम है। He develop the first broad test of intelligence. इन्होंने सबसे पहला एक आप कह सकते हैं, मतलब वैसे तो हम लोग अल्फ्रेड बिने को पढ़ते हैं Intelligence टेस्टिंग में, लेकिन अगर कोई आ, काम कर रहा था इस पर तो वो फ्रांसिस गाल्टन थे। Then he had studied inheritance of intellectual characteristics among human beings. और इसके अलावा इन्होंने क्या स्टडी किया, इन्होंने स्टडी किया कि जो इंटेलेक्चुअल कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो इनहेरिटेड हैं, मतलब ये हेरिडिटी पर बल दे रहे हैं, नर्चर पे कम बल दे रहे हैं, नेचर पर ज़्यादा बल दे रहे हैं। Then he concluded that intellectual abilities inherited in much the same way as physical habits and he later published his findings in Hereditary Genius. अठारह सौ उनहत्तर में जो किताब हेरिडिटरी जीनियस लिख रहे हैं उसमें ये बता रहे हैं कि इंटेलेक्चुअल एबिलिटी भी उसी तरीके से माँ बाप से बच्चों को मिलती है, वंशानुगत होती है, पीढ़ी दर पीढ़ी ट्रांसमिट होती है, जैसे कि फिजिकल हैबिट्स। और इसको ये अपनी किताब में इसको लिखते हैं हेरिडिटरी जीनियस। इसके अलावा जो एक टर्म इन्होंने दिया वो हमें आपको जानना चाहिए यूजेनिक्स का। यूजेनिक्स को हिंदी में बोलते हैं सुजननिकी, और इस तरह से टर्म्स पढ़े जाते हैं यूजेनिक्स, यूथेनिक्स और यूफेनिक्स, तीन टर्म्स हैं। तो उसमें से यूजेनिक्स क्या कह रहा है कि जो अच्छे जीन्स हैं, क्यों? क्योंकि ये क्या कह रहे हैं कि जो इंटेलेक्चुअल एबिलिटी है वो इनहेरिट होनी है, तो बढ़िया जिनके पास इंटेलेक्ट है, जिनका आईक्यू बढ़िया है, जो ज़्यादा इंटेलिजेंट है, उनको तो हम ज़्यादा मतलब प्रजनन में लगाएँ और जो कम है उनको हम डिस्कार्ड करते जाएँ। तो हमारी जो पूरी लॉट होगी वो क्या होगी? सब इंटेलेक्ट हो जाएगा, इंटेलेक्चुअल हो जाएगा, इंटेलेक्चुअल पीपल से वो उनकी संख्या बढ़ जाएगी और समाज बेहतर हो जाएगा। तो ये लोग हैं जो Intelligence की बात करते हैं बिफोर बिने साइमन, जब क्योंकि जब 1904 में 1905 में बिने अल्फ्रेड बिने पहला Intelligence टेस्ट बनाते हैं, उसके बाद तो बहुत बहुत लिटरेचर Intelligence पे बहुत सारा है, लेकिन उसके पहले भी Intelligence पे बात हो रही थी और ये लोग इस तरीके की बातें Intelligence पे कर रहे थे। तो I wish कि आपको ये पता होना चाहिए हिस्ट्री ऑफ Intelligence भी। तो thank you and don't forget to like and subscribe my channel. Type explore underscore education and to find this channel in Telegram, scan to join. Okay, so done from my side. Thank you all.